Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel में। तो आज का अपना जो topic है कि यार कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती है और जो चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है उसको जाने दो। यकीन मानिए, हम उन चीज़ों को भी कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, उसको ट्राई नहीं करना चाहिए। जैसे कि हम अपनी, अपने बारे में अपना डिसीजन ले सकते हैं कि हम कैसे हैं, लेकिन हम ये डिसाइड नहीं कर सकते, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है कि सामने वाला कैसे बिहेव करेगा। हम किसी के साथ रिलेशनशिप में हम बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, बट सामने वाला का मन है डिच करने का, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। मतलब सामने वाले की अच्छाई आपके कंट्रोल में नहीं है और आप उसके कारण दुखी हो कि हमारे साथ गलत हो गया, हमारे साथ वो गलत कर दिया, बट ये आपके कंट्रोल में नहीं हुआ ना, तो आप, आपके दु-, आपके दुखी होने से भी कुछ नहीं होगा। यकीन मानिए, आप एक एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपके कंट्रोल में नहीं है वो, वो एग्ज़ाम का तीन घंटे का प्रेशर आपके कंट्रोल में उतना नहीं है। कुछ चीज़ें उस दिन पर छोड़ देना चाहिए। आप अपना बेस्ट करो। हो सकता है उस दिन आपकी तबीयत ख़राब हो जाए, हो सकता है आपका छोटा सा एक्सीडेंट हो जाए, हो सकता है घर में किसी की तबीयत ख़राब हो जाए, हो सकता है उस एक लास्ट के वन वीक में आपको कोरोना से आप संक्रमित हो जाए। कुछ चीज़ें कैसे आप डिसाइड करोगे? पूरे दुनिया में कितने सारे एक्सीडेंट होते हैं एक दिन में, हमारा भी हो सकता है। एक्सीडेंटली कितने सारे लोग इस दुनिया से चले जाते हैं, हम भी जा सकते हैं। तो जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं हो उसको हम कितना ही सोचे, कितना ही उसके ऊपर प्रेशर डालें, मेरे को लगता है कि हमको ज़िंदगी मस्त टाइप से जीने का ट्राई करना चाहिए। बोलना बड़ा आसान है क्योंकि मैं खुद प्रेशर में जीता हूँ, बट ठीक है, आ, मैं फिर भी ट्राई करता हूँ। मेरे पे प्रेशर उस चीज़ का रहता है कि अच्छा करने का, अच्छा करने का ये नहीं कि इंडिविजुअल अच्छा करने का, अच्छा करने का है कि बहुत लोगों की ज़िंदगी डिपेंडेंट है। एक, एक, एक जब आपके अराउंड में पूरे लोग आपको अलग टाइप से ट्रीट करते हैं तो उसका एक अलग प्रेशर होता है, वो प्रेशर है। उस प्रेशर को मैं इंजॉय भी करता हूँ, उस प्रेशर के साथ मैं कनेक्टेड भी फील करता हूँ। तो बहुत सारी चीज़ है। लेकिन अभी बहुत सारे जो एस्पिरेंट हैं उनके ऊपर तो इस टाइप की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। उनके पास तो एक ही चीज़ है कि बस हम एक अच्छा करें, हमारे पेरेंट्स का नाम हो सोसाइटी में, हमारे पेरेंट्स को वो वैल्यू मिले, हमारे पेरेंट्स प्राउड फील करें, और, और फिर फाइनली आपकी ज़िंदगी बेटर है, यही आपके पास है। तो मैं बोल रहा हूँ कि जिस चीज़ों में आप कुछ नहीं कर सकते, आप ये, आप, आपका कंट्रोल ही नहीं है कि आपका रिलेटिव्स आपके बारे में क्या बोलता है, आपका कंट्रोल ही नहीं है कि आपका फ्रेंड बैक साइड में होता है, जब आ, जहाँ पे आप नहीं हो, आपके पीछे क्या बोलता है, इसमें आपका कंट्रोल क्या है? नहीं है। कोई आपकी बुराई कर रहा है, इसमें आपका कंट्रोल है नहीं। इवन हम अपने थॉट को भी कई बार कंट्रोल नहीं कर पाते। जैसे मैं हूँ, मैं बड़ा एग्रेसिव पर्सन हूँ, बहुत गुस्सा आता है मेरे को कुछ गलत होने से। आजकल ऐसा हो गया कि गुस्सा आता है लेकिन फिर कुछ देर के बाद थोड़ा स्लोली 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 डाउन होता है, लेकिन वो गुस्से को भी आज तक मैं कंट्रोल वैसा नहीं कर पाया हूँ। थोड़ा तो नॉर्मल हुआ हूँ मैं अभी, बट फिर भी तो जस्ट मेरे को लगा कि इन सब बारों में बात होना चाहिए। आपको लगता है कि सर मेरा नेगेटिव पॉइंट है कि मैं बहुत शॉर्ट टेम्पर, बहुत सारे होते हैं, विराट कोहली से ज़्यादा शॉर्ट टेम्पर थोड़ी अपन लोग, विराट कोहली तो अपने से भी ज़्यादा शॉर्ट टेम्पर है ना। तो शॉर्ट टेम्पर अगर कोई है तो वो फेलियर होगा या सक्सेसफुल होगा, ऐसा कुछ नहीं। बहुत सारे शॉर्ट टेम्पर जो लोग हैं वो विराट कोहली से मन सक्सेसफुल भी है, और बहुत सारे शॉर्ट टेम्पर ऐसे भी है जो आपको अपने गली मोहल्ले में मिल जाएंगे, कुछ भी नहीं कर रहे होंगे। तो वैरायटी है। अपने आप को प्रॉपर वे में हैंडल करो। लोग के लोग लोग के ओपिनियन को छोड़ दो, लोग क्या सोचते हैं, लोग लोग क्या ही आप डिसाइड करोगे कि लोग आपके बारे में क्या बोल रहे हो। जाने दो उनको, जाने दो। अपनी लाइफ को एक बेटर वे में अच्छा कैरी करो, लेके जाओ अच्छी जगह पे। अपने थॉट को पॉजिटिव रखो, प्योर रखना बहुत ही टफ है आज की डेट में अपने थॉट को। गीता में कितना अच्छा लिखा गया है कि कर्म कर ले, फल की इच्छा मत कर, बिना फल की इच्छा किए कर्म करो। देखने में लगता है कि अरे सर ये तो गीता में लिखा गया है, सर क्या है, बहुत सही बात की गई है। क्योंकि आपके फिर कर्म करने में प्रॉब्लम होगी अगर आप फल की इच्छा करोगे, अगर आप रिजल्ट पे फोकस करोगे। आप एक एस्पिरेंट हो जो किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, GATE, I I T, J double E, A E, J E, S S C, non tech, कोई रेलवे, बैंकिंग, कोई भी प्रिपरेशन कर रहा है, अगर आप बार बार रिजल्ट के बारे में सोचोगे तो आपके कर्म जो होंगे वो उस तरीके से कनेक्टेड नहीं होंगे और आपका इनपुट उस तरीके से नहीं जाएगा, तो आपका रिजल्ट भी उस तरीके से नहीं आएगा। मैं बोलता हूँ कि अपने आप को आसान नहीं है बार बार रिजल्ट के बारे में कोई भी सोचता है, लेकिन अपने आप को ऐसा बनाओ कि आप पूरे तरीके से अपने कर्म पे बिलीव करो, अपने आप में इतना इन्वॉल्व हो जाओ कि सक्सेस ना आपको ढूंढते हुए आप मिलोगे नहीं तो इतना ढूंढे सक्सेस आपको, आप घर से नहीं निकल रहे तो बाहर ही सक्सेस खड़ी रहे कि भैया जब तक आप बाहर नहीं आओगे मैं बाहर ही खड़ी हूँ, और जब बाहर निकले तो आपके चरण छू ले। इतना बेहतरीन इस तरीके से थॉट, इस तरीके से वर्क करना चाहिए। तो क्या बोला फाइनली, जो आपके कंट्रोल में नहीं है, रिजल्ट बहुत हद तक, दूसरे लोगों के थॉट, दूसरे लोगों का बिहेवियर, रिलेशनशिप में आपके जो पार्टनर है उसका कैरेक्टर, कैरेक्टर बोलने का मतलब है कि वो हमेशा अच्छा रहेगा या कब चेंज हो जाएगा ये आपके हाथ में नहीं है। कैरेक्टर बोलने का सिर्फ इतना ही मतलब था। यही सब चीज़ें, जितना आप अपने माइंड को कूल रखोगे, काम रखोगे, मज़ा आएगा ज़िंदगी जीने में, है ना। गिफ्ट है ज़िंदगी तो उसको जियो, क्या ही सोचना है कि लोग क्या सोचते हैं, ठीक है। चलो, तो ऐसे लगा मेरे को टॉपिक में बात करते हैं, तो ऐसे ही आप इंजॉय करते रहिए गुड मॉर्निंग इंडिया को। आप, मैं आप लोगों से बात करते रहूँगा, जब जब टाइम मिलते रहेगा मैं आप लोगों से बात करता रहूँगा, ठीक है। Okay, thank you.